एक बार एक 90 वर्ष का व्रद्ध अपने 30 साल के बेटे के साथ कुए से पानी निकाल रहा था किसान था पास में से एक शहर का व्यक्ति गुजरा उसने देखा कितनी मुश्किल से पसीने पसीने हो रहे हैं ये दोनों बाप बेटे इतनी मेहनत कर रहे हैं आज का जमाना ये थोड़ी है कुए से पाने निकालने के आजकल तो मौटर लगती है आराम से पाने निकाल दो बटन दो आजकल तो गोड़े लग सकते हैं पाने निकालने के लिए बहुत सारे विवस्ताइं हो सकती है बैल लग सकते हैं रहेट बन सकत रहे हैं हुद फिर कईूब इक कंट पर सेगज कर दोलिग अधिने कहा बाबा इतनी में इतनी में मैंने की पूरी बुरियमटी नहीं बोला और बुड़े मैं ते लिक्ते हो जाओ इशारा कि आप उंगली बूलिकैर Shant तो जाओ बिल्कुल मुद्पूर, वो एक्ती चुप हो गया, थोड़ी दिर माँ खड़ा रहता है, दोनों बाप बेटे को महनत करते वे देखता है, तक पस्चात बेटा थोड़ा सा इधर उधर होता है, और वो किसान वो नभेवर्ष का व्यक्ती, वो दूसरे व्यक्ती के क अब बोलो तुम क्या कहना चाहता है, बोले बाबा, आज का जमाना कहां पहुंच गया और तुम बाबा अदम के जमाने का काम कर रहे हो, कहां मैनत करने की जरूरत है कुए से पाने निकालने के लिए, और तुमने मुझे बीच में चुप क्यों कर दिया, यह समझ नहीं ही बात मुझे बोले बेटा मैने तुम्हे बीच में इसलिए चुक कर दिया कि मेरे बेटे को यह बात सुनाई नहीं दे, कि आजकल यह विवस्ताय हैं और इस इन्हीं विवस्ताओं से आप पाने निकाल सकतें बिना महनत किये, बोले क्यों नहीं सुनाई दे ऐसा क्यों चाहत कि ऐसी विवस्था हो जाए और अगर ऐसी विवस्था हो गई मोटर लग गई या गोड़े लग गए या बैल लग गए पानी निकालने के लिए तो मेरे बेटे का शरीर नहीं बनेगा स्वास्त नहीं अच्छा रहेगा उन घोड़ों का और बैलों का स्वास्त अच्छा हो ज पनाने के चूटकी में बदस्था कर सकता हूं लेकिन मैं नहीं करता हूं, मैं जानता हूं कि सबसे पहला सुख इस दुनिया में जीवन में कुछ है, तो निरोगी काया है। सीवक प्रिशांद भाया के प्रेरक प्रवचनों की पुस्त तक एवं डीवीडी घर बैठे मंगवाने हेतु संपर करें, 0294-6622222